जैन प्यार साथ हो आप सब्सक्राइब को अपने इंटर्विव के लगतार तयारी करवा रहे हैं क्लास ही बहुत सरा करवा दिया है और चल रहा है साथ बज़े क्वीज भी चलता है और यह वैसे जो आपको इंटर्विव में बार बार पुछा जाते हैं उसको हम करवा रहे हैं गाड़ी से रिलेटेड कोचन से ठीक है और किसी भी कमपटेटिव की तयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल से जूर सकते हैं आपको सारा चीज़ य फिलेड क्या है ठिक है गारे क्रण करता है उसे हम करवा रहे हैं ठिक है करवा रहा कि तो कार्बोणचन में गर्ण१ेख ाप यूरा सामने हीट मीटर के इंडेक्शन कितना होना चाहिए इंडिकेशन जो करता है वो कितना होना चाहिए तो हीट मीटर का इंडेक्शन जो होना चाहिए वो C के रेंज में ही होना चाहिए एक वहाँ पे लगा जाता है तो वहाँ C के रेंज में होना चाहिए ठीक है आगे बढ़ जाते है सोनो लाइट का क्या कार है ठीक है इस सब कोचन बहुत बार इंटर्वी में आप पूछा गया नीचलते करवा रहे हैं ठीक है किसी भी वहन में जितने भी महतपूर्ण इलेक्ट्रिक सिस्टम है जितने भी पार्ट्रिक सिस्टम उससे एक्टिवेट करना ही सोनो लाइट स्विच का काम करता है सोनो लाइट स्विच का क्या क्या है जितने भी एलेक्ट्रिक सिस्टम लगल है गाड़ी में उसमें उसको एक्टिव करना एक्टिव करना के काम करता है शोनो light switch करता है ठीक है तो समझ यह होंगे आगे हम लोग बढ़ जाते हैं आज चोथा कोचन के तरह मेंटनेस की द्रिष्टी से कौन-कौन सी चीजे weekly चेक करनी चाहिए मेंटनेस की द्रिष्टी से कौन-कौन सी चीजे weekly चेक करना चाहिए तो देखे पहला जो है इंजन आयल दुसरा ब्रेक आयल तीसरा कुलेंट आयल और चौथा ट्रांस्मिसन आयल पहला इंजन आयल ब्रेक आयल कुलेंट आयल ट्रांस्मिसन आयल यह आपको weekly चेक करना ठीक है आगला कोचन आपके सामने है आज का 25 निमर कोचन पिट्रोल डीजल में कौन कौन सी इंजन ज्यादा माइलेज देती है पिट्रोल तथा डीजल में कौन सी चीजे इंजन ज्यादा माइलेज देती है तो दीखे ये पिट्रोल इंजन आपको माइलेज ज्यादा देगा पिट्रॉल इंजिन डीजल इंजिन में कौन से ज़्यादा माइलेज देगा तो पिट्रॉल इंजिन ज़्यादा माइलेज देगा लेकिन पावर कम रहेगा पावर किस में सबसे ज़ाद होगा पावर आपको डीजल इंजन में होगा आपको पिट्रोल इंजन में खाली अस्पीड देगा ठीक है तो यह था आज के पाँच कोचन आपको कैसा लगा कॉमेंट सेक्षन में जुरू बताईएगा मिलता हैं फिर नेक्स वीडियो के साथ जैहिन